omshanti. इकतीस मार्च के ईश्वर का स्वागत है। परमात्मा चाहते हैं कि हमारे मन को अगर हमें एकाग्र करना है तो हमें श्रेष्ठ, शुद्ध संकल्प और शक्तिशाली संकल्प करने बहुत ज़रूरी हैं। तो इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि श्रेष्ठ संकल्प की शक्ति द्वारा सिद्धियाँ प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप भवा। आज संसार में ऋषि मुनि पहाड़ों में जाते हैं, कोठरी में अपने को बंद कर देते हैं, कई दिनों तक अन्न नहीं खाते हैं, ताकि उनका शरीर के ऊपर पूरा कंट्रोल आ जाए और उनका मन उनके वश में आ जाए। परमात्मा कहते हैं कि उससे उनको थोड़ी सिद्धियाँ मिलती हैं, उनकी सिक्स सेंस मतलब छठी इंद्री थोड़ी जागृत होती है, क्योंकि अपने पाँच कर्म इंद्रियों को वो कंट्रोल में कर लेते हैं और सिक्स सेंस को जागृत कर लेते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि आप मास्टर सर्वशक्तिमान बच्चों के संकल्प में इतनी शक्ति है जो जिस समय चाहो वह कर सकते हो और करा भी सकते हो, क्योंकि आपका संकल्प सदा शुभ, श्रेष्ठ और कल्याणकारी है। तो हमें अन्न छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बीमारी हो तो ज़रूर है, लेकिन अन्न छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। व्रत परमात्मा के साथ में रहना, परमात्मा की याद में रहना, उसको व्रत कहा जाएगा, वो करने की ज़रूरत है। हमें अपने आप को कोठरी में बंद करने की ज़रूरत नहीं है, हमें घर बार छोड़ करके कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, पहाड़ों पर जाकर रहने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपका संकल्प सदा अगर शुभ हो, श्रेष्ठ और कल्याणकारी है, जो श्रेष्ठ और कल्याण का संकल्प है वह सिद्ध ज़रूर होता है, तो उससे सिद्धि मिल जाती है, जो सोचते हैं वो हो जाता है। मन सदा एकाग्र अर्थात एक ठिकाने पर स्थित रहता है। लेकिन अगर हमारे संकल्प में श्रेष्ठता नहीं है, अकल्याण की भावना है, किसी का बुरा करने की भावना है, किसी के प्रति संकल्प पवित्र नहीं है, तो हमारी बुद्धि कभी ठिकाने पर नहीं रहेगी। द्वेष, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये संकल्प कभी भी बुद्धि को एकाग्र होने नहीं देंगे। फिर हमारे पास में उसके उत्तर भी नहीं मिलते हैं, क्योंकि हमारा मन, हम कहते हैं जैसे इंग्लिश में क्लाउडेड माइंड, हमारा मन के अंदर वो जहर घुल जाता है, जिस कारण से हमें सही दिशा दिखती नहीं है। भटकना, भटकता नहीं है किससे? अगर हमारे संकल्प क्या हों, श्रेष्ठ हों, कल्याण के संकल्प हों, तो हमारा मन भटकता नहीं है। ये राज है। जहाँ चाहे जब चाहे मन को वहाँ स्थित कर सकते हैं। ये शक्ति तभी आएगी जब हमारे अंदर श्रेष्ठता हो, संकल्प पवित्र हो, कल्याणकारी संकल्प हो औरों के भी। इससे सिद्ध सिद्धि स्वरूप स्वतः बन जाते हैं। इससे सिद्धि स्वरूप स्वतः बन जाते हैं। जो हम सोचते हैं वो हो जाता है, उसमें विघ्न नहीं पड़ते हैं औरों के संकल्प उसमें हमारे अगेंस्ट नहीं होते हैं। तो परमात्मा की आज ये सीख है, इसको हम जितना अपने जीवन में धारण कर पाएँ उतना हमारे लिए अच्छा। omshanti.